हलो फ्रेंड्स तो आज हम लोग दोस्तों बात करने वाले हैं अगेन एक Instagram की काफी ज़ाधा अमेजिंग से ट्रिक के बारे में दोस्तों जो Instagram है काफी बार ऐसा होता है आप लोग के पास काफी सारे Instagram account होते हैं काफ़ सारी user IDs होते हैं और आप चाहते हैं कि उन में से कोई एक user ID को आप delete कर दे कहीं बार दोस्तों ऐसा भी होता है कि आपके बाइस account तो एक ही होता है बट आपने can't ऐसे कर दी होते हैं कि आपको अपना account delete ही करना पड़ता है तो दोस्तों ऐसे में आपको delete करना है अपना account तो आप आएं विकुल सही वीडियो पे और मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने account को delete कर सकते हैं और काफ़ी सा easy सा तरीका है दोस्तों बट तब भी ये easily available नहीं है Instagram की settings में तो इसलिए बताना जरूरी हो जाते हैं आपे कि कैसे आप अपने Instagram account को delete कर सकते हैं तो दोस्तों फटा फट से इस वीडियो वो start करते हैं और बात करते हैं Instagram account deletion की दोस्तों Instagram का जो account है वो आपके पास होगा और आपने काफे सारे उसमें post भी डाले होंगे बट दोस्तों आप जानते हैं कि आप कैसे उसको delete कर सकते हैं नहीं जानते होंगे क्यों क्योंकि कोई भी जब भी अपना account बनाता है दोस्तों कभी ये सोचता नहीं कि उसको delete भी करना बढ़ेगा बट कई बर ऐसे current हो जाते हैं कि आप उसको delete करना चाहते हैं और उसी current के वश तो आज आप वी वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों अगर अभी तक आपने में वीडियो को like नहीं कहते हैं आप वीडियो को like कर दीजे ताकि सारी मुसीबते आपकी वैसी ही solve हो जाएं दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं वीडियो के अंदर और बताते हैं आपको कैसे आप अपने account को delete कर सकते हैं दोस्तों आपको account को delete करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों आपको सबसे पहल अपने Instagram खोलने है Instagram की profile खोलने के बाद दोस्तों आपको जाना है यहाँ पे यह तीन line पे क्लिक करना है जहां से आपको settings का option मिलेगा दोस्तों last में आपको settings का option मिलेगा आप उस पे click कर लीजिए क्लिक करने बाद दोस्तों आप ढूंड ढूंड के पक जाओगे बड़ तब भी आपको नहीं मिलेगा कोई delete का button तो दोस्तों आपको क्या करना है आपको यहाँ पे click करना है help पे और help पे click करने बाद दोस्तों आपको click करना है help center पे दोस्तों आप help center पे click करेंगे तो यहाँ पे मेरे पास आ गया है कुछ हिंदी में इसको फटाफट से इंग्लिश में कर लेते हैं दोस्तों हम लोग ने कर लिए इस page को इंग्लिश में पता नहीं क्यों हिंदी में आ गया था जी हां इस पर भी आप एक बार click कर लीजिए और देखते हैं उसके बाद क्या करना है तो दोस्तों delete पर click करने के बाद आपको यहाँ पर तीन option देखने को मिलेंगे जहां पर यह आप से एक में कहेगा कि आप इसको temporarily disable करना चाहते हैं या delete करना चाहते हैं permanently या आप से पूछेगा कि भी how do I access or review my data on Instagram तो दोस्तों यहाँ पर तीन question आप से पूछेगा है accounts related तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग करना चाहते हैं delete account को permanently तो हम लोग यहाँ पर करेंगे account Instagram को delete करने के option को तो दोस्तों यहाँ पर अब आपके पास आगे है बड़ा सा page और यहाँ पर काफ़ी साही चीज़े आपको लिखी हुई देखने को मिलेंगी तो यहाँ पर आपको नीचे एक page देखने हो मिलेगा तो वहाँ पर हम लोग इसको click कर लेते हैं तो यहाँ पर आगया है हमसे पूछ रहा हमारा username password फटाफ़ट से बड़ यूजर इम पासवर्ट डाल देते हैं ताकि हम लोग अपने account को delete कर पाएं तो दोस्तों हम लोग ने कर दिया है यहाँ पर password डाल दिया है और यहाँ पर अभी मेंसे information पूछ रहा है मैं इसको note now कर देता हूँ तो यहाँ पर आगया है मेरे पास यह option delete your account का मेरा account का नाम लिखा हुआ है और आगे लिखा हुआ है hi we are sorry to hear that you would like to delete your account यह वो फलाना डिकाना बहुत कुछ लिखा हुआ है यहाँ पर यह पूछेगा why are you deleting तो यहाँ पर दोस्तों आपको काफी सारे options आएंगे यहाँ पर कुछ भी option select कर सकते हैं जो भी आपका reason है trouble getting started फलाना मैं यहाँ पर डाल देता हूँ too busy too distracting और यहाँ पर डालके दोस्तों मैं last में click कर दूँगा permanent delete my account पर दोस्तों यहाँ पर आपसे पहले पासवर्ट मांगेगा आपको यहाँ पर पासवर्ट दुबार से डालना पड़ेगा और इसके बाद आप यहाँ पर इसको delete का option दुब जरूर करूँगा क्योंकि मेरी एक ही आदत है कि मैं सारे comments पर इस जरूर reply करता हूँ कोई भी comment नहीं चोड़ता हूँ तो कोई भी दिखकता है dislike मानने से पहले एक comment जरूर करिएगा मैं आपको उस पर help करूँगा तो अमीद करता हूँ दोस्तों आपको इस वीडियो को से help मिली होगी तो हमारे चनल को subscribe कर लीजिए और सारे साथ मैं इस वीडियो को like भी कर दीजिए